तो दोस्त आज हम बात करेंगे कि third party company में आपको experience letter किसका मिलता है या offer letter किसका मिलता है या ज्वाइनिंग लेटर किसका मिलता है। बहुत सारे लोगों को यहाँ पे कन्फ्यूजन रहती है कि मान के चलो कोई एबीसी कंपनी है और उस कंपनी ने आपको हायर किया है, उस कंपनी के बाद आपको किसी एक्स वाई जेड कंपनी में डिप्लॉय कर दिया कि आप उस क्लाइंट साइड पे काम करोगे। एक्चुअली इस पर मैंने कुछ दिन पहले एक शॉर्ट video भी बनाया था, बट you know कि शॉर्ट video एक मिनट का होता तो फुल्ली discuss नहीं कर सकते। मैं यहाँ पे आपको सिनेरियो बेस बताने वाला हूँ। तो आ, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जब भी आप किसी कंपनी के लिए हायर होते हो, मान लेते हैं कोई एक एबीसी कंपनी है, वो एक बहुत बड़ी कंपनी है, एक मल्टीनेशनल कंपनी है और उसके पचास क्लाइंट हैं ऑल ओवर इंडिया में, और क्लाइंट इन द सेंस कि वो IT service provide करती है और जो उनके पचास क्लाइंट है तो वो क्या करते हैं, जो क्लाइंट साइड में होते हैं तो वो अपनी खुद की IT हायर नहीं करते हैं क्योंकि रिसोर्स ज़्यादा मैनेज करने पड़ेंगे, सैलरी फंडामेंटल ज़्यादा मैनेज करना पड़ेगा एंड उनको टैक्स वगैरह का भी ज़्यादा दिखाना पड़ेगा, पीएफ डिटेल भी मैनेज करनी पड़ेगी, तो बहुत सारी चीज़ें उनको मैनेज करनी पड़ जाती है ना। तो उस केस में वो फिर क्या करते हैं कि अपने यहाँ IT पर्सन नहीं रखते हैं या हो सकता है बैक एंड पर्सन नहीं रखते हैं, वो किसी क्लाइंट के थ्रू ही हायर करते हैं। तो ये हो गया आपका third party का फंडामेंटल कि क्यों हायर नहीं करते हैं खुद के रोल पे। एंड दूसरा क्या होता है कि जब एबीसी कंपनी आपको हायर करती है और किसी क्लाइंट साइड पे डिप्लॉय करती है तो वो सीधा आपके offer letter experience letter में लिख के देती है। आपको एक्सपीरियंस, ऑफर, सैलरी और सैलरी स्लिप आपको एबीसी कंपनी से मिलेगी, ना कि एक्स वाई जेड कंपनी से। बट एबीसी कंपनी से आपको salary, offer letter, experience letter सारा कुछ वहीं से मिलेगा। तो उसमें वो लिख के देते हैं कि हाँ आप एबीसी कंपनी के लिए हायर हुए हो, बट जो मेरा क्लाइंट है एक्स वाई जेड, आप वहाँ पे काम करोगे या we will deploy to you at X Y Z client. तो उसमें वो मेंशन करके देते हैं। तो आपको यहाँ पे कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि नहीं यार मैंने काम तो एक्स वाई जेड में किया है, सैलरी मेरी यहाँ से आ रही है, तो ऐसा नहीं है। आपको इंटरव्यू में भी वही बताना है कि मेरी पेरोल कंपनी जो है वो एबीसी है और जहाँ पे मैं काम करता हूँ वो मेरी कंपनी एक्स वाई जेड है। और यहाँ पे कोई बड़ी बड़ी बात नहीं, कोई डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है, ईजिली हायरिंग होती है और सबके सिलेक्शन भी होते हैं। जब आप कभी कंपनी फ्यूचर में स्विच करते हो तो ये नहीं कि नहीं आप third party पे job करो तो आपको किसी एमएनसी में job नहीं मिलेगी या किसी बड़ी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन में job नहीं मिलेगी, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। वो एक्सपीरियंस आपका वैलिड होता है, ऑफर आपका वैलिड होता है, तो वहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाली। सो यहाँ पे ये पॉइंट क्लियर है कि आपको offer letter, experience letter, joining letter सारे आपको एबीसी कंपनी से मिलने वाले हैं और वहाँ पे आपका लिखा होगा कि आपने इतने से इतने साल तक मेरे साथ काम किया इस कंपनी के लिए या इसके लाइन के लिए। तो बस दोस्तों आज के video में इतना ही। video अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम है शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here.